शहर की ताजा खबरे देखने के लिए NBCN News को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले शहर के जवार नगर मनपा प्रशासन द्वारा परिसर सील कर दिया गया जिससे परिसर के नागरिकों में मनपा प्रशासन के खिलाप तीवर असंतुष दिखाई दिया इतना ही नहीं तो लोकसर को पर भी उतर आये थे नागपुर में लॉकडाउन लगते ही सारे कामकाज बंध हो गए लेकिन सरकार ने लॉकडाउन में थोड़ी शितिता प्रदान की तो रोज के दिन्चरिया को लगने वाली वस्तुए मिलने लगी है नागपुर हॉट स्पॉट बना है कोरोना महामारे से मौमिनपुरा, सत्रंजीपुरा, पारवतिनगर, बाबुलखेडा, जवारनगर, आदी परिसर रेड जोन में आये थे इनी परिसर से अब तक मनपा प्रशासन के करमचारियों ने सेंकड़ों लोगों की जांच की है जिसमें कई लोग निगेटिव पाए गये हैं लेकिन मनपा प्रशासन्दवारा अभी भी परिसर के सील नहीं खोले जाने से कई बस्तियों के लोगों को रोज मर्रा के कामकास करने के लिए परिसर के बाहर आ जा नहीं सकते हैं इससे शहर के कई परिसर में लोगों में असंतोश फैला हुआ है ऐसे में जवार नगर पांडरा बोड़ी मुमिनपुरा आदी कई परिसर के लोग परिसर का सील जल से जल मनपा निकाले और काम के लिए आजादी दे ऐसी मांग लोगों ने की है जवार नगर में भी लोगों ने बाहर निकल कर मनपा प्रशासन का विरोध किया है एक तरब मनपा प्रशासन का विरोध हो रहा है तो वहीं दुसरी और कोरोना महामारी का खत्रा अभी भी टला नहीं है रोजाना कई परिसर के नागरिक पॉजिटिव आ रहे हैं 423 पे 7 का आ पुर कि एक प्राइबा पूर पूर नहीं है धूजिजिए ठाभी एक प्राइबाह कर दोगों प्राइबा मैं का पिरोग करना का प्रूजिए।